राम के साथ सीता है, हनुमान है, लक्षमन है, फिर भी कह रहे हैं कि ये रमाइन नहीं हैं, आदी पुरुष के निर्माताओं परबढ़का, हाई कोर्ट, बुरे फसे, मोधी सरकार के करीबी, मनोज मुंसिर सुकला, जी है दोस्तों, जी इस तरह से आरोप लगता रहा है, पर इंदु दर्म को केवल अपने सवार के लिए पर्योग करते हैं, यह आरोप लगातार विपक्सी दल लगाते रहे हैं, बारती जनता पार्टी पर, लेकिन अब बारती जनता पार्टी के ही एक करीबी, मनोज मुंसिर, जिसने के आदी पुरुष की स्टोरी लिखे दे, और बुरे फस्ते नजर आ रहे हैं, बोक्स ओफिस पर जिस तरह थे, आदी पुरुष ने, ओपनिंग में, जिस तरह रिकोर्ड तोड़े थे कमाई के एक्षेटर में, तो अब बुरी तरह पिक्टी भी नजर आ रही हैं, क्योंकि दुसरा सफ़ता लगते लगते, आदी पुर देखने के लिए त्यार नहीं हैं, और आदी पुरुष को रमाइन का एक बद्दा मजा कहा जा रहा है, और साइद लोग चाहते के अब यहाँ फिलम बिल्कुल बैन हो जाने चाहिए, जिन्नों ने देख ली उनकी गलती हो गई, लेकिन आगे से कोई और ना देखे, और कि अरेक्टर ओम राउत और स्टोरी राइटर मनोज मुंसिर सुकला भी बुरी तरह फस्ते नजर आ रहे हैं, जी हाँ दोस्तों, जश्टिस राजे सिंग चुहान और जश्टिस सिरीप परकास सिंग ने तिखी टिपनी करते हुए कहा कि हिंदू सहीचनू है, तो क्या आप उ उसे दबाते ही रहेंगे, बोलीवुड फिलम आदे पुरुस बनाने के बाद इसके निर्माताओं की मुश्किले खतम होने का नाम नहीं ले रही है, मंगलवार को दो जनहीत याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए, इलाबाद हाई कोट ने फिलम के निर्माताओं को कड़ पर क्यों किया, हाई कोर्ट, सोसल अक्तिविस्ट, कुलदीप तिवारी और बंधना कुमार के तरफ से दायर जनहीत याचिका की सुनवाई कर रहा था, जश्टिस राजे सिंग चुहान और जश्टिस शिरीप परकास सिंग ने तिखी ठिपनी करते हुए कहा कि हिंदू सही तो क्या आप उनकी बावनाओं से खेलेंगे, कोई अगर शरीफ है, तो क्या उसे दबाते ही रहेंगे, तो आप देख सकते किस तरह से लगातार, जिस तरह सोसल मेडिया पर और अन्य जगों पर मनोज मुंसिर को खदेडा जा रहा है, और उसको लपेटा जा रहा है, और उ अधिपुरुस बन रही थी, तो इसके चलते मनोज मुंसिर कभी परदानमंती नेंदर मोदी से मिल रहे थे, कभी हर्याना के मुख्यमंत्री मनोरलाल खटर से मिल रहे थे, कभी मध्या प्रदेश के मुख्यमंत्री सिवराज सिंग तोहान से मिल रहे थे, तो कभी यूपी क पर मनोज मुंसिर सुरुआत में कहते के हमारी फिल्म रमाई की तरह ही है लेकिन जब सामने आई आधी पुरूश उसके बाद कहते की सका रमाई से किसी तरह का कोई लेना देना नहीं है। ने रामाइन नहीं बनाई बलकि हमने केवल एक आदी पुरुस फिल्म बनाई है लेकिन मनोज मुच्छी की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही बिग वजट की फिल्म आने जाने वाली आदी पुरुस बोक्स ओफिस पर आगे चलते चलते इतनी तरह खलोक हो गई है सा लोग बवाल नहीं करते हमने खबरों में देखा कि कुछ लोगों ने फिल्म को देखने के बाद सिनिमा हाल को बंद करा दिया उन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे लो एंड ओर्डर की समश्या खड़ी हो लेकिन क्या आप उनके दर ये की प्रिक्षा लेंगे याचि किरदार हैं जिनकी लोग पूजा करते हैं लोग गर से निकलने से पहले राम चरितमानस का फाट करते हैं फिल्म बनाने वालों ने कुछ भी नहीं देखा उन्होंने राम सिता और हनुमान जी का मजाथ बनाकर रख दिया फिल्म में उन्हें ऐसा दिखाया गया कि जैसे वो कुछ हो ही नहीं कोरट के तेवर इतने तलक थे की जजो ने कहा कि सारा कुछ रामाइन से लिया गया है लेकिन फिर भी निर्माता डिस कलैमर बेकर कह रहे कि ये रमाइन नहीं हैं क्या आप देश में रहने वाले लोगों को बेवकुप और ना समझ मानते हैं थाई कोरट न उन दरिश्चों का क्या करेंगे जो फुहरता का परदर्शन करते हैं। जजों ने उनसे कहा के आप कंपिटेंट अथोर्टी से हिदायत लेकर आएं। हमें जो करना है हम करेंगे। बेंच ने तो यहां तक कहा के अगर फिलम को रोक दिया जाए तो क्या लोगों की जो बावनाई आहत हुई है तो वो फिर से ठीक हो जाएंगी। अदाल्त ने स्टोरी राइटर मनोज मुंचिर को पार्टी बनाते हुए उनको नोटिस जारी करने का आदेश दिया है। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों जहां देश के लोगों की बावनाव के साथ खिलवार किया है मनोज मुंचिर सुकला ने और ओम राउत ने तो वही हाई कोर्ट भी उनको माफ नहीं करना चाहता क्योंकि जिस तरह से हिंदू दर्म का सहारा लेकर वहाँ अपनी जेवे पर न मिल जाएं कहीं इसको बनाने वाले मिल जाएं तो जुत्ते चपलों से उनकी पिटाई की जाए जिस तरह से उन्होंने बगवान राम का हनुमान का मजाक बना कर रख दिया जिस तरह माता सीता का मजाक बनाया है दोस्तों आपको याद होगा आदि पुरुष में जिस तरह स मुंसिर शुकला ने उसको लेकर लोग बढ़क रहे थे जिस तरह हनुमान जी की बासा का इस्तेमाल किया जा रहा है जो हनुमान जी के मुंसे उन्होंने बुलवाया है उसको लेकर लोग काफी वायात रिल्लू दे रहे थे और लोग पूछ रहे थे कि आखिरकार आखिरकार फिल्म राइटर किस ने बना दिया हलांकि मनोज मुंसिर सुकुला को भी साइद यह जानकर हैरानी हुई कि जो लोग उनके समर्थन में थे जो उनके पहले गाने लिखे गई थे या डायलोग होते थे उनकी तारिफ करते थे वो भी उनको मा बहन की गालियां देने पर तुले हुए थे और सोशल मेडिया पर मनोज मुंसिर को टैग करकर के इतनी गालियां दे रहे थे कि मनोज मुंसिर सुकुला खुद हैरान दै गए और कह रहे थे कि लोग मेरे सनातन होने पर ही सवाल उठाने लगे है वही मेरे भाई बेन जो मेरे समर्थक होते थे वही मुझे सनातन विरोधी बता रहे है तो आप समझ सकते कि किस तरह से लगातार विपक्स ने भी आदी पूरुस फिलम का विरोध किया वो चाए कॉंग्रेस हो आमाद्मी पार्टी हो या समाजवादी पार्टी हो आपने देखा होगा लगातार विरोध कर रहे थे विपक्सी दल कि या बारती जनता पार्टी का एक प्रोप गैंडा था जो फैल हो गया हालांकि विपक्सी दल तो ये तक आरोप लगा रहे थे कि ये 2024 की चुनाव के लिए बनाई गई फिलम थी और बारती जन्ता पार्टी में कितनी अहमियत रखते हैं उनकी एक पोस्ट को देखर समझ में आ जाता है आदि पुरुस के दोरान जब उन्होंने परदारमंति नेंदर मोधी के साथ अपनी एक तस्वीर पोस्ट करते हुए लिखा था कि परदारमंति नेंदर मोधी से मिलकर वो भी इतने सम्में तक काफी अच्छा लगा वो भी बिना अपोईमेंट के तो आप सोच सकते के परदार हमतिन अंदर मोदी के करीबी होने का फायदा उठाकर मनोज मुंसिर शुकला ने हिंदू दर्म के नाम पर ऐसी वहयत फिलम प्रोस दी जिसको देखकर लोग हैरान रह गए और इस फिलम पर बरेग लगता नजर आ रहा है दोस्तो इस पर आप क्या कहते है अपनी रहा कमेंट बोक्स में जरू दीजेगा लोग तो ये तक सवाल उठा रहे कि इसके राइटर मनोज मुंसिर शुकला को तो जेल में डाल दीना चाहिए और उसको आजिवन कारावास की सजा तक दे दीनी चाहिए जिस तरह उसने मजा किया है हिंदू द्रम के साथ है दोस्तो आप क्या कहते है इस पर अपनी रहा कमेंट बोक्स में जरूर दीजेगा धन्यवाद दोस्तों देखते रही है सच की आवाज